नमस्कार दोस्तों, सोशियोलॉजी के Crash course चैनल में आपका स्वागत है। और इस समय हम assistant professor का Crash course पढ़ रहे हैं, जिसमें यूनिट वन चल रही है और इसमें विवाह का जो चैप्टर है उसको हम फिनिश करेंगे, ठीक है। तो विवाह देखिए एक सार्वभौमिक संस्था है। आप जानते ही हैं कि प्रत्येक समाज में प्रत्येक जगहों पर विवाह जरूर पाया जाता है, जो सभी समाजों में किसी न किसी रूप में विवाह क्या है, विद्यमान है, ठीक है। विवाह क्या है, प्रत्येक समाज में किसी न किसी रूप में विद्यमान है। और इस विवाह शब्द का अर्थ होता है उद्धा, यानी वधू को अपने घर ले जाना, ठीक है। और विवाह एक ऐसी संस्था है जिसमें कुछ रस्मों के अनुपालन द्वारा वर जो है वो वधू को अपने घर ले जाता है। तो आपने देखा होगा, चाहे हम ईसाई विवाह की बात करें, चाहे हम हिंदू विवाह की बात करें, चाहे हम मुस्लिम विवाह की बात करें, या फिर जनजातियों में जो अलग अलग जनजातियां हैं, तरीके भले अलग होते हैं, लेकिन जो एक बेसिक उनका जो कॉन्सेप्ट होता है, जो थीम होती है विवाह की, वो यही होती है कि विवाह के द्वारा जो वर और वधू होते हैं वो एक परिवार बसाते हैं, ठीक है। तो उद्धा, जो हिंदू विवाह की बात की जा रही है, तो उद्धा होता है, इसका मतलब वधू को अपने घर ले जाना। तो कुछ रस्मों के माध्यम से, कुछ अनुष्ठानों के माध्यम से विवाह नामक जो कार्यक्रम है वो संपन्न होता है। और उससे क्या होता है कि जो वर वधू होती है वो वर के घर जाकर रहती है, ठीक है। और कहीं कहीं पे ऐसा होता है कि जो वर होता है वो वधू के घर जाता है, ठीक है। तो तरीके अलग अलग हो सकते हैं, लेकिन जो कुल मिलाकर देखा जाए तो विवाह का मतलब क्या है कि वर और वधू मिलकर एक जगह जाकर अपना परिवार बसाते हैं, ठीक है। ये चीज़ें होती हैं। विवाह के उद्देश्य देखिए क्या है। विवाह के जो उद्देश्य होते हैं वो अलग अलग धर्मों में, अलग अलग समूहों में अलग अलग होते हैं, ठीक है। इसमें हिंदू धर्म में विवाह के उद्देश्य हैं धर्म, प्रजा और रति, ठीक है। धर्म का मतलब धार्मिक अनुष्ठान। तो हिंदू विवाह का जो प्राथमिक उद्देश्य होता है, जो प्रथम चीज़ होती है, वो ये होती है कि विवाह के माध्यम से हम धार्मिक अनुष्ठान का पालन करते हैं, ठीक है। मतलब हमारा जो हिंदू धर्म में जो विवाह का उद्देश्य होता है वो सबसे पहला धर्म होता है कि अगर कोई व्यक्ति मोक्ष प्राप्त करना चाहता है, अगर कोई व्यक्ति धार्मिक अनुष्ठानों में पूरा पूरा फल प्राप्त करना चाहता है, तो उसको अपनी पत्नी के साथ ही पूजा पाठ करनी चाहिए, ठीक है। तो ये मेन उद्देश्य होता है। तो इसके लिए एक जीवन साथी की ज़रूरत पड़ती है और इसी के लिए विवाह को प्रथम स्थान पर रखा गया है। केवल हिंदू धर्म की बात हो रही है अभी, ठीक है। प्रजा, प्रजा का मतलब होता है पुत्र प्राप्ति। उसके बाद क्या होता है कि हम पुत्र प्राप्ति के लिए विवाह करते हैं ताकि जो हमारी पीढ़ी है, पीढ़ी की निरंतरता बनी रहे। और रति सुख जो होता है, यौन संतुष्टि जो होती है, वो लास्ट में आता है, ठीक है। अब देखिए, मुस्लिम धर्म में विवाह एक समझौता है और समझौते का पालन न होने की दशा में तलाक द्वारा विवाह को समाप्त कर दिया जाता है। तो जैसे हम किसी कॉन्ट्रैक्ट पे साइन करते हैं और उस पर ये होता है कि हाँ, आपको ये चीज़ें करनी है, इतने समय में आपको इतना इंस्टॉलमेंट जमा करना है, यदि आप नहीं करेंगे तो आपका ये जो चीज़ है ख़त्म हो जाएगी, ठीक है। तो वही चीज़ होता है मुस्लिम धर्म में कि कुछ शर्तें होती हैं, उस शर्तों के का पालन यदि नहीं हो रहा है, यदि कोई पक्ष है जो संतुष्ट नहीं है इन शर्तों से कि हाँ अगला पक्ष इसको पालन कर रहा है तो विवाह को बड़ी आसानी से समाप्त कर दिया जाता है। लेकिन हिंदू धर्म में क्या है, इसको सात जन्मों का बंधन माना जाता है और इसको समाप्त करना इतना आसान नहीं होता है, ठीक है। ईसाई विवाह देखिए क्या है, इसमें समझौता भी होता है और सात जन्मों का बंधन भी होता है। तो इससे भी एग्जाम में प्रश्न आ सकते हैं। देखिए जो बहुत इंपॉर्टेंट होता है बस वही आपके नोट्स में आपको मिल जाता है, ठीक है। और जो भी आपको ऐसी चीज़ें होती हैं कि ये एग्ज़ाम में नहीं आ सकती हैं, अभी तक नहीं कभी पूछी गई हैं, आगे भी संभावना नहीं है, तो उन चीज़ों को इसमें सम्मिलित नहीं किया जाता है, ठीक है। तो हिंदू विवाह, मुस्लिम विवाह और ईसाई विवाह, तीनों के तीनों विवाह आपने देख लिए। मर्डाक ने विवाह विश्व के 250 समाजों का अध्ययन किया तथा विवाह के तीन उद्देश्य बताए हैं, ठीक है। मर्डाक देखिए बहुत मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंकर है विवाह के संबंध में, इन्होंने चीज़ें बताई हुई हैं और पूरे 250 समाज बहुत बड़ी चीज़ होती है, ठीक है। अगर 250 समाजों का इन्होंने अध्ययन किया है, अलग-अलग देशों में जा जाकर इन्होंने अध्ययन किया है, अलग-अलग समाजों का उन्होंने अध्ययन किया है, तो इसका मतलब है कि इन्होंने काफ़ी ठोस चीज़ें दी हुई हैं, ठीक है। तो पहला उद्देश्य उन्होंने बताया कि विश्व के सभी समाजों में मोस्टली जो सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट उद्देश्य होता है, पहला उद्देश्य होता है यौन संतुष्टि, दूसरा होता है आर्थिक सहयोग, ठीक है। यानी एक दूसरे को आर्थिक सपोर्ट मिलता है, महिला है वो यदि उसको आर्थिक सपोर्ट मिल जाता है तो केवल घर के काम करना होता है, ठीक है। बच्चों का पालन पोषण करना, बच्चों को पैदा करना, उनके उनके पालन पोषण में पूरी पूरी जो भूमिका होती है वो माँ की होती है, तो इसके लिए ज़रूरी होता है। और आर्थिक सहयोग जो होता है वो पुरुष देता है, इसलिए विवाह ज़रूरी है, ठीक है। संतान संतानों का सामाजिकरण व पालन तीसरा उद्देश्य है। तो उन्होंने 250 समाजों का अध्ययन करने के बाद ये चीज़ें निकाली हैं, तो ये काफ़ी ठोस चीज़ें हैं, ठीक है। विवाह के सार्वभौमिक उद्देश्य हैं जो सभी समाजों में ये चीज़ें पाई जाती हैं। मर्डाक ने विवाह को एक सार्वभौमिक संस्था कहा, ठीक है। मर्डाक ने क्या कहा, विवाह एक सार्वभौमिक संस्था है और ये जो होती है सभी समाजों में पाई जाती है, ठीक है। लूसी मेयर ने देखिए अब कुछ कोटेशंस हैं विवाह को लेकर, उसको आप देख लीजिए। लूसी मेयर ने कहा है विवाह स्त्री पुरुष का एक योग है जिसमें जन्मा बच्चा जो होता है माता पिता की वैध संतान मानते हैं, ठीक है। तो इसमें देखिए ऐसे भी प्रश्न बन सकते हैं कि किसने माना है कि विवाह एक ऐसा बंधन है जिसमें बच्चे को माता पिता की वैध संतान मानते हैं, यानी बच्चे के जन्म की वैधता को इन्होंने ज़्यादा इंपॉर्टेंट माना है, ठीक है। डब्ल्यू एच आर रिवर्स ने कहा है कि जिन साधनों द्वारा मानव समाज यौन संबंधों का नियमन करता है उसे हम विवाह कहते हैं, ठीक है। यानी यौन संबंधों को समाज द्वारा स्वीकृति प्राप्त करने के लिए क्या होता है, विवाह होता है, ये बात रिवर्स ने कही है, ठीक है। तो ये चीज़ पूछी जा सकती है कि किसने मेन चीज़ फोकस किया, किसने बच्चों के सामाजिकरण यानी वैधता को किसने मुख्य माना है, तो इसमें आ जाएँगे लूसी मेयर। किसने यौन संबंधों की बात की है तो हो जाएँगे डब्ल्यू एच आर रिवर्स, ठीक है। बोगार्डस के अनुसार विवाह स्त्री पुरुष के पारिवारिक जीवन में प्रवेश करने की संस्था है, ठीक है। बोगार्डस ने क्या कहा है कि विवाह जो है वो स्त्री और पुरुष के पारिवारिक जीवन में प्रवेश करने की एक संस्था है, यानी पारिवारिक जीवन में प्रवेश करने के लिए जो संस्था होती है वो जो एक प्रोसीजर होता है कि हम इसके बाद ही पारिवारिक जीवन में प्रवेश कर सकते हैं, वो विवाह होता है, ठीक है। तो इसको अलग ढंग से भी पूछा जा सकता है और सबसे ज़्यादा जो पूछा जाता है वो बोगार्डस का ही कथन है।
जॉनसन के अनुसार विवाह द्वारा एक स्त्री एक पुरुष को समुदाय में अपनी प्रतिष्ठा खोए बिना संतान उत्पन्न करने की सामाजिक स्वीकृति प्राप्त होती है, ठीक है। तो जॉनसन ने भी संतान उत्पन्न करने की सामाजिक स्वीकृति की बात की है, ठीक है। तो एक चीज़ याद रखिएगा आप लोग को, जो सामाजिक मान्यता का प्रश्न होता है, समाज क्या है, सामाजिक मान्यता, यानी जो समाज में नियम होते हैं उसमें मान्यताओं का ही सारा का सारा खेल होता है, और जिस चीज़ की मान्यता समाज के द्वारा नहीं मिलती है वो असामाजिक हो जाता है, ठीक है। जैसे आपने देखा होगा कि जैसे जो बच्चे होते हैं, अवैध बच्चा होता है तो उसको सामाजिक स्वीकृति नहीं मिली होती है, समाज के द्वारा उसको स्वीकार नहीं किया जाता, उस ऐसी लोगों की आलोचना की जाती है। लेकिन जैसे ही आप किसी और का बच्चा गोद लेते हैं, ठीक है, तो उसको पालन पोषण की ज़िम्मेदारी लेते हैं, तो उस बच्चे को सामाजिक मान्यता मिल जाती है, ठीक है। तो सामाजिक मान्यताओं का ही सारा खेल है, जो सोशल, जो सोशोलॉजी की बात है, जो सोसाइटी की बात है, ये चीज़ आप ध्यान दीजिएगा। इंटरव्यू में इस तरह के क्वेश्चंस आते हैं कि आपका दिमाग तुरंत नहीं काम करता, ठीक है। वेस्टरमार्क ने हिस्ट्री ऑफ ह्यूमन मैरिज अठारह सौ इक्यासी में ये पुस्तक लिखी थी, ठीक है। और इसमें उन्होंने जो परिभाषा दी विवाह की, ये ये भी याद रखिए, मोस्ट इंपॉर्टेंट है। विवाह एक या अधिक पुरुषों का एक या अधिक स्त्रियों से होने वाला संबंध है, जिसे प्रथा या कानून स्वीकार करता है और जिससे इस संगठन में आने वाले दोनों पक्षों एवं उनसे उत्पन्न संतानों के अधिकार एवं कर्तव्यों का समावेश होता है, ठीक है। ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है, कई बार आ चुका है। मेलिनोव्स्की ने अपनी पुस्तक sex and repression in savage society 1927 में लिखी है, ठीक है। और इन्होंने लिखा है कि एक विवाही विवाह का सच्चा स्वरूप है, था और रहेगा, ठीक है। ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है और ये आता ही आता है, ठीक है, एग्जाम में, तो याद रखिएगा कि एक विवाही विवाह का सच्चा स्वरूप है, था और रहेगा। ये किसने कहा है? अक्सर बच्चे जो है कंफ्यूज हो जाते हैं मेलिनोव्स्की और वेस्टरमार्क में, ठीक है। तो ये किस पुस्तक में कहा गया है, पुस्तक कब प्रकाशित हुई और ये जो कोटेशन है किसका है, ये सब याद रखिएगा। अब अगला देखिए विवाह के प्रकार के बारे में है। तो देखिए विवाह के प्रकार हिंदू में अलग होते हैं, मुस्लिम में अलग होते हैं, ईसाई में अलग होते हैं, जनजातियों में अलग होते हैं, ठीक है। तो जनजातियों के चैप्टर मैंने आपको विवाह के प्रकार बताए हुए हैं और इसमें बाकी जो चीज़ें हैं उसमें हम बता देंगे, ठीक है। एक विवाह देखिए क्या है, एक विवाह का मतलब होता है कि इसमें एक व्यक्ति जो होता है एक ही विवाह कर सकता है और दूसरा विवाह वो नहीं कर सकता, यानी एक पत्नी है तो दूसरा विवाह वो नहीं कर सकता। तो हिंदू धर्म में एक विवाह होता है, ठीक है। यदि एक पत्नी आपके पास है तो आप दूसरी पत्नी को नहीं ला सकते। और ये दो प्रकार का होता है, पहला होता है एकल एक विवाह, दूसरा होता है क्रमिक एक विवाह, ठीक है। एकल विवाह, एक विवाह में क्या होता है कि एक पत्नी है आपके पास और उसकी मृत्यु हो गई तो आप दूसरी शादी नहीं कर सकते। क्रमिक एक विवाह में यदि पत्नी की मृत्यु हो जाती है तो दूसरा विवाह कर सकते हैं, ठीक है। तो ये होता है।
बहुविवाह क्या होता है? इस प्रकार के विवाह में एक या अधिक पुरुष एक या अधिक स्त्रियों से विवाह कर सकते हैं, ठीक है। बहुविवाह में क्या होता है कि एक से ज़्यादा पुरुष कभी कभी कर दिए, ठीक है, एक ही महिला से, तो हो गया बहुपत्नी विवाह। और एक से ज़्यादा पति से यदि पत, कोई लड़की है शादी कर ली पत्नी, तो वो क्या हो गया, बहुपति विवाह हो गया, ठीक है। तो बहु विवाह का मतलब बहुपति भी होता है, बहुपत्नी भी होता है। अब देखते हैं कि कौन कौन से विवाह कहाँ पे पाया जाता है। इससे देखिए एक कॉन्सेप्ट आप जाने कि अगर बहुपति विवाह का मतलब क्या है ना, शब्द से ही आप परिचित होंगे कि बहुपति विवाह का मतलब होता है कि किसी स्त्री के एक से ज़्यादा पति, ठीक है। बहुपत्नी विवाह का मतलब होता है कि किसी पुरुष के एक से ज़्यादा पत्नी, ठीक है। तो इसको आपको बस ये याद रखना है कि ये चीज़ें पाई कहाँ जाती हैं। तो देखिए बहुपति विवाह जो होता है वो पाया जाता है तिब्बत में, सबसे ज़्यादा तिब्बत में ये आम प्रचलित है। हर दूसरा घर आपको बहुपति विवाह का मिल जाएगा, ठीक है। तिब्बत में अभी जो रिसर्चेस हुए थे, अभी मैंने हाल ही में पढ़ा है, उसमें क्या है कि दो ही पति होंगे, लेकिन ज़्यादातर तिब्बत में यही चीज़ें पाई जाती हैं कि दो तीन पाँच जो भी हो, तो आ, ये आम प्रचलित है वहाँ पे, इसको बुरा नहीं माना जाता। पॉलिनेशिया के मार्क्यूशंस जनजाति में पाया जाता है, मालाबार में पाया जाता है, नीलगिरी पर्वत के जो टोडा है उनमें पाया जाता है, केरल के तियान जनजाति, कोटा जनजाति, देहरादून के जौनसार बाबर की खस जनजाति में, ठीक है। और वेनेजुएला के यारूरो में पाया जाता है, एलचको के लेगुआ में पाया जाता है, सिंघली जनजाति, मुंडा, मलाया प्रायद्वीप के प्राचीन कबीलों में ये प्रथा जो है वो प्रचलित है, ठीक है। तो इससे रिलेटेड प्रश्न आ सकते हैं कि इनमें से किसमें बहुपति विवाह प्रचलित है, तो इसको आप अच्छे से याद कर लीजिएगा। तो बहुपति विवाह दो प्रकार के होते हैं, भ्रातृक और अभ्रातृक, ठीक है। भ्रातृक में क्या होता है कि आपस में सभी पति भाई होते हैं, ठीक है। हमारे असम में बहुत ज़्यादा पाया जाता है, जो ग्रामीण इलाके हैं वहाँ पे भ्रातृक बहुपति विवाह बहुत ज़्यादा पाया जाता है, ठीक है। इसको लेकर काफ़ी वहाँ पे हंगामा भी हुआ था, विरोध भी हुआ था कि कुछ महिलाओं को काफ़ी प्रॉब्लम्स हुई थी। तो अब भ्रातृ बहुपति विवाह में क्या होता है कि आपस में ये लोग भाई भाई नहीं होते, ठीक है। बहुपति विवाह में स्त्रियों की स्थिति काफ़ी अच्छी होती है। बहुपत्नी प्रथा देखिए क्या इसमें एक पुरुष कई स्त्रियों से विवाह करता है। यह प्रथा जो है एस्किमो जनजाति, क्रो जनजाति और उत्तरी अमेरिका के हिदात्सा मुस्लिम समुदाय और अफ्रीका के हबशियों में पाया जाता है। तो ये भी याद रखिएगा कहाँ कहाँ पाया जाता है, ठीक है, बहुपत्नी प्रथा। और इसमें जो स्त्रियों की स्थिति होती है वो अति निम्न होती है, ठीक है, क्योंकि कई पत्नियाँ होती हैं, सभी की क्या क्या आवश्यकताएँ हैं, किसको क्या चाहिए, किसको क्या प्रॉब्लम्स हैं, तो ये बहुत ज़्यादा केयर नहीं हो पाता। और इसमें क्या होता है कि कुछ स्त्रियाँ होती हैं जो बहुत सुंदर हैं तो उनको ज़्यादा भाव दिया जाता है, कुछ नहीं होती सुंदर या फिर उनका स्वभाव अच्छा नहीं है तो उनकी स्थिति अति निम्न होती है। तो ये सब चीज़ें होती हैं। बहुपत्नी प्रथा में स्त्रियों की स्थिति अति निम्न होती है, ठीक है। समूह विवाह देखिए क्या है, समूह विवाह का मतलब होता है कि एक पूरा का पूरा ग्रुप होता है, ठीक है, एक पूरा का पूरा ग्रुप है और इधर का एक ग्रुप है, इनकी इनकी शादी जो है इस ग्रुप से हो गई। तो इससे क्या हो गया कि इस ग्रुप का प्रत्येक मेंबर इस ग्रुप के प्रत्येक मेंबर के क्या है, पति हैं, ठीक है। उसी तरह से यानी एक स्त्री है, अगर ग्रुप में बीस लोग हैं तो बीस उसके बीस पति होंगे, ठीक है। अगर बीस स्त्रियां हैं तो उसकी बीस पत्नियां होंगी, इस तरह से होता है, ठीक है।
तो समूह विवाह आप समझ गए होंगे, इसका मार्गन ने उल्लेख किया था। विवाह के अन्य प्रकार देखिए क्या है, विवाह के जो प्रकार हैं, जो अन्य प्रकार, ठीक है, इसमें एग्जाम में प्रश्न आते हैं। अधिमान्य विवाह देखिए क्या है, तो अधिमान्य विवाह का मतलब होता है कि हमको जीवन साथी चुनने के लिए किसी एक विशेष समूह को वरीयता दी जाती है, ठीक है। जैसे अभी आपने देखा होगा कि जो नायर जनजाति है, नायर जनजाति विवाह तो किसी भी समूह के लोगों से कर लेती है, लेकिन विवाह के तुरंत बाद यानी जो स्त्री होती है वो पुरुष का चेहरा भी नहीं देखती है जो पति होता है, और पूरे के पूरे समारोह जैसे शादियाँ होती हैं, लड़की को सजाया गया है और पूरी तरह से उसको अनुष्ठानों के माध्यम से विवाह हुआ है, ठीक है, लेकिन फिर भी वो जो पुरुष होता है उसका चेहरा नहीं देखती और उनका जो संबंध बनता है वो नमूदरी ब्राह्मणों से बनता है। तो अधिमान्य समूह कौन सा हो गया उनका? नमूदरी ब्राह्मणों का हो गया। उसी तरह से अन्य जो समूह होते हैं कि हाँ हमको मामा के लड़के से शादी करनी है, चाचा के लड़के से करनी है, ठीक है, कुछ ऐसे ग्रुप्स होते हैं जैसे आ, साउथ इंडिया में ये सब चीज़ें बहुत चलती हैं कि फैमिली में ही शादी हो जाती है, ठीक है। तो अधिमान्य का मतलब होता है कि जिस समूह में हमको जीवन साथी चुनना है वो हमको बहुत पहले से ही पता होता है। ये दो प्रकार का होता है, सहोदरज, सलिंग सहोदरज और विलिंग सहोदरज, ठीक है। सहोदरज का मतलब होता है भाई बहनों में विवाह, यानी मामा के लड़के से, बुआ के लड़के से, ठीक है, इस तरह से शादियाँ हो जाती हैं। अब देखिए सलिंग सहोदरज का मतलब क्या होता है कि एक ही लिंग के संतानों के बीच में विवाह जो होता है, ठीक है। एक ही लिंग मतलब जैसे पिता जो है, ठीक है, पिता के भाई के लड़के से, ठीक है, यानी लिंग एक ही है, जो पिता पक्ष था, ठीक है, वो क्या है, पुरुष लिंग का है, ठीक है, और उसी के भाई के लड़के यानी पुरुष का ही चल रहा है, ठीक है, पुरुष के यहाँ से पुरुष को ही हम ले रहे हैं, और स्त्री यानी माता जो है, माता की बहन की लड़की जो हो गई तो वो क्या हो गई, एक ही लिंग हो गया। तो सलिंग सहोदरज विवाह का मतलब होता है कि लिंग जो होता है वो उसमें चेंज नहीं होता। विलिंग सहोदरज विवाह का मतलब होता है कि बुआ और मामा के लड़के के बीच में शादी होती है, बच्चों के बीच में शादी होती है, तो उसमें विलिंग सहोदरज विवाह हो गया। देवर भाभी विवाह देखिए पश्चिमी उत्तर प्रदेश में पाया जाता है। आपने उत्तर प्रदेश में बहुत से घरों में देखा होगा कि भाई की मृत्यु के बाद उसके छोटे भाई से विवाह हो जाता है, और ये उत्तर भारत में मुझे लगता है आम प्रचलित है, बहुत ये कोई क्राइम नहीं है यहाँ पे। हरियाणा की जो अहिर जनजाति है वहाँ पे पाया जाता है, गोंड, खरिया, संथाल जनजाति में ये चीज़ें पाई जाती हैं, ठीक है। साली विवाह देखिए क्या है, ये पाया जाता है गोंड और खरिया जनजाति में, यानी पत्नी की मृत्यु के बाद पत्नी की बहन से विवाह, ये हमारे उत्तर भारत में भी पाया जाता है, ठीक है। गोंड खरिया जनजाति यहाँ पे उत्तर भारत भी अगर होगा तो भी आप उसको देख लीजिएगा। अब देखिए स्वश्रिक बहुपत्नी विवाह, यह स्वश्रिक जो बहुपत्नी विवाह है इसमें जो जितनी भी पत्नियाँ होती हैं व्यक्ति की वो आपस में बहनें होती हैं, ठीक है। ये पाया जाता है नागा, गोंड, बैगा, लुसाई जनजाति में। स्वश्रिक स्वश्रिक जो बहुपत्नी विवाह होता है वो कहाँ पाया जाता है, नागा जनजाति, गोंड जनजाति, बैगा जनजाति, लुसाई जनजाति। और कई बार पूछा गया है कि जब कई पत्नियाँ आपस में बहनें होती हैं तो वो कौन सा विवाह होता है, ठीक है। तो ये याद रखिएगा स्वश्रिक बहुपत्नी विवाह होता है वो।
मैकाइवर का जो कथन है वो एक इंपॉर्टेंट कथन है। उत्पत्तियाँ सदैव अस्पष्ट होती हैं, इसके बारे में सदैव अनुमान या कल्पना ही की जा सकती है। तो उत्पत्ति जो होती है किसी चीज़ की वो हमेशा अस्पष्ट होती है कि कैसे किससे क्या लिंक हुआ है। तो इसमें क्या होता है, केवल हम अनुमान या फिर कल्पना ही कर सकते हैं कि हाँ ये चीज़ें हमको कैसे मिली हैं, बस एक कल्पना कर सकते हैं। क्योंकि जो जब उत्पत्ति हुई थी तब उसका कोई साक्ष्य, एक अवलोकन का जो साक्ष्य होता है कि हाँ आँखों देखा प्रमाण, वो हमारे पास नहीं होता है, तो इसीलिए वो अस्पष्ट होती है, ठीक है। तो ये कथन याद रखिएगा। और मैकाइवर के कुछ और भी कथन है जो मोस्ट इंपॉर्टेंट है, तो कोर्सेज कंप्लीट होने के बाद जो है वो आपको मिल जाएँगे, ठीक है। तो मैंने जो आपको बताया था एक्स्ट्रा चीज़ें, तो कोर्सेज कंप्लीट होने के बाद जो वीडियोस पढ़ेंगे तो उसमें कुछ एक्स्ट्रा चीज़ें ही आपको मिलेंगी, ठीक है। और ये देखिए याद रखिएगा कि जो लोग ग्रुप में कुछ उल्टा सीधा बोल रहे हैं, लिख रहे हैं या फिर किसी तरह से, तो उनको बाद वाले ग्रुप में नहीं सम्मिलित किया जाएगा, यानी ये जो ग्रुप है कोर्स पूरा होने के बाद उनको डिलीट कर दिया जाएगा, क्योंकि आपसे पेमेंट देखिए कोर्स का ही लिया गया है और कोर्स कंप्लीट हो गया, उसके बाद की चीज़ें तो हमारी मर्ज़ी पर है, ठीक है। आपका जैसा ग्रुप में परफॉर्मेंस रहा होगा तो उस हिसाब से आपको मिलेंगी, ठीक है। वो आपको फ्री में सब चीज़ें मिल रही हैं, एक्स्ट्रा मिल रहा है, ठीक है। तो ये याद रखिएगा, तो ग्रुप में कोई भी ऐसी एक्टिविटी मत कीजिएगा कि आपको प्रॉब्लम्स हो। अंतर्विवाह देखिए क्या है, इसमें जीवन साथी चुनने का जो होता है वो अपने ही समूह से करना अनिवार्य होता है, ठीक है। यानी हम जीवन साथी क्या करते हैं, अपने ही समूह से चुन सकते हैं, जैसे अपनी जाति में से, अपने धर्म में से, ठीक है। तो जनजाति के हैं तो अपनी जनजाति से चुनेंगे। तो अंतर्विवाह का मतलब होता है जिस समूह से हम हैं, चाहे वो जाति हो, धर्म हो या फिर किसी अन्य समूह का, तो उसी से हम जीवन साथी अपना चुनेंगे, ठीक है। बहिर्विवाह क्या होता है कि हम जिस समूह के हैं उसके बाहर जो है जीवन साथी चुनेंगे, ठीक है। एक्सोगेमी जो होता है उसमें हम बाहर से जीवन साथी चुनते हैं, अपने समूह से नहीं चुनते हैं। क्यों क्यों नहीं चुनते हैं? क्योंकि हमारा मानना है कि जो हमारे समूह का है वो हमारे ब्लड का है, ठीक है। तो हमारे भाई बहन हुए वो, तो हम उनसे विवाह नहीं करते। जैसे गोत्र में विवाह नहीं होता, ठीक है, ग्राम में विवाह नहीं होता कि हम जिस गांव के हैं, जिस मोहल्ले के, उसी मोहल्ले में शादी हो जाए, ऐसा भी नहीं होता, ठीक है। तो ये सब चीज़ें होती हैं। और रिश्तेदारों में भी नहीं होता, जो हमारे फैमिली मेम्बर्स होते हैं तो हमारे समूह के हैं तो उनसे विवाह नहीं होता। अंतर्विवाह और बहिर्विवाह का उल्लेख जो है मैकलिनन ने किया था, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है। एक्सोगेमी और एंडोगेमी का जो उल्लेख है ये किसने किया था? मैकलिनन ने, ठीक है। और ये तो है स्कॉटलैंड के, ये भी एग्जाम में आ सकता है कि ये कहाँ के थे। इनकी प्रमुख रचनाएं हैं प्रिमिटिव मैरिज, ये लिखी गई थी अठारह सौ पैंसठ में, और स्टडीज इन एंशिएंट हिस्ट्री ये लिखी गई थी अठारह सौ छिहत्तर में, और पेट्रार्कल थियरी लिखी गई थी अठारह सौ पचासी में, ठीक है। तो यहाँ पे पितृ, जो पित्रात्मक थियरी है इस पे उन्होंने फोकस किया था इसमें।
बहिर्विवाह के प्रकार में कौन कौन से है? गोत्र बहिर्विवाह आता है, ठीक है। गोत्र का मतलब होता है गोधन त्र, यानी गौ और त्र का मतलब बांधना। गायों के बांधने का जो स्थान होता था उसको गोत्र बोलते थे, ठीक है। यानी मान लीजिए कोई व्यक्ति है, एक गाँव है, ठीक है, एक गाँव में एक व्यक्ति यहाँ है, एक व्यक्ति यहाँ है, एक व्यक्ति यहाँ है, सबकी गाय जो होती थी वो एक ही जगह गौशाला टाइप का जहाँ पे पेड़ पौधे अच्छे होते थे, सब लोग अपने गाय वहीं पर बांधते थे, ठीक है। यानी कुल मिलाकर देखा जाए तो यहाँ पे जो आसपास रहते थे उनसे विवाह के निषेध की बात की गई है। और ऐसा माना जाता था कि उनका जो गोत्र है यानी वो एक ही पूर्वज से रिलेटेड है, एक ही पूर्वज की संतानें हैं, ठीक है, इसलिए उनमें विवाह जो था वो निषेध था। अब देखिए गोत्र की बात की जाती है, गोत्र कितने होते हैं, कई बार इंटरव्यू में पूछा गया है, एग्जाम्स में पूछे गए हैं, तो बच्चे जो है नहीं कर पाते हैं, तो आप गोत्र को याद कर लीजिए कितने गोत्र हैं। सात गोत्र होते हैं हिंदू में। और कौन कौन से गोत्र हैं? भारद्वाज गोत्र, विश्वामित्र गोत्र, कश्यप गोत्र, वशिष्ठ गोत्र और अत्रि गोत्र हैं, जम जमदाग्नि गोत्र हैं और गौतम गोत्र, ठीक है। तो इसमें क्या है कि ये सारे के सारे ऋषियों के नाम हैं। तो कुल मिलाकर देखा जाए तो गोत्र का मतलब है कि हम एक ऋषि से अपने आप को जोड़ते हैं, जो एक गोत्र के हैं वो एक ऋषि से अपने आप को जोड़ते हैं कि हम उसी ऋषि से हम पैदा हुए हैं, ठीक है। जैसे भारद्वाज ऋषि थे, उनसे जितने लोग भारद्वाज लगाते हैं नाम के आगे, वो ऐसा मानते हैं कि हम जो उत्पन्न हुए हैं हम इस ऋषि की संतान हैं, ठीक है। तो वो लोग क्या करते हैं आपस में, भारद्वाज लोग भारद्वाज में विवाह नहीं करते, उनका मानना है कि हम भी उसी ऋषि से उत्पन्न हुए हैं और जो सामने वाला है वो भी उत्पन्न हुआ है, तो वो क्या है हमारे भाई बहन है, तो विवाह नहीं होता, ठीक है। तो गोत्र का नाम आप याद रखिएगा, कितने गोत्र हैं ये याद रखिएगा। सप्रवर बहिर्विवाह देखिए, इसमें समान पूर्वज एवं समान ऋषियों का उच्चारण करने वाले जो लोग होते हैं वो सप्रवर से संबद्ध होते हैं, ठीक है। और आपस में वो जो विवाह है वो नहीं करते, ठीक है। सप्रवर में क्या होता है कि जो समान पूर्वज से रिलेटेड लोग होते हैं वो क्या करते हैं, आपस में विवाह नहीं करते। कुल मिलाकर देखा जाए तो गोत्र से ही ये रिलेटेड है, ठीक है। सपिंड का मतलब क्या होता है? देखिए सपिंड का तात्पर्य है कि जो मृत व्यक्तियों को पिंडदान करते हैं, ठीक है। आपने देखा होगा कि पिंडदान का जो होता है, सपिंड का मतलब जो एक ही पिंड से रिलेटेड हो, अर्थात उनके रक्त का संबंधी होते हैं, ठीक है। पिंडदान कौन कौन करेगा? पिता का जो पिंडदान है वो पुत्र करता है, फिर या फिर पोता करता है, ठीक है। तो इस तरह से जो ब्लड से रिलेटेड होते हैं और वो भी बिल्कुल प्राथमिक संबंधी होते हैं, वही पिंडदान कर सकते हैं, ठीक है। तो ऐसे लोगों में विवाह जो है वो निषेध होता है। और शास्त्रों में ये वर्णित है कि पिता की सात पीढ़ी और माता की पांच पीढ़ी में विवाह नहीं करना चाहिए, ठीक है। पिता की सात पीढ़ी मतलब जो पिता हो गए, उनके पिता, उनके पिता, तो उनसे रिलेटेड कोई अगर उनका ब्लड ब्लड रिलेशन है, आ रहा है, तो वहाँ पे विवाह नहीं करना चाहिए। और माता की पांच पीढ़ियों में कोई है और उनसे ब्लड रिलेशन निकल रहा है तो आप वहाँ पे विवाह मत कीजिए, ठीक है। ग्राम विवाह मतलब देखिए अपने गांव से बाहर विवाह, ये पाया जाता है लगभग सभी जग, जगहों पर कि हम जिस गांव में जिस मोहल्ले में रहते हैं वहाँ पे बाहर, उसके बाहर लोग विवाह करते हैं कि यहाँ पे लोग सामने पले बड़े हैं देख रहे हैं, तो वहाँ पे विवाह नहीं करना चाहिए, आपस में भाई बहन है, ठीक है।
अब देखिए टोटम बहिर्विवाह का मतलब होता है, टोटम देखिए होता क्या है, टोटम कोई पशु पक्षी पेड़ पौधा सजीव या फिर निर्जीव चीज़ है जिसको हम अपने धर्म से जोड़ते हैं। स्पेशली जो जनजातियाँ होती हैं उसमें टोटम का प्रयोग होता है। जैसे कबूतर है तो कबूतर को हम श्रद्धा की दृष्टि से देख रहे हैं, अपने धर्म से जोड़ रहे हैं, तो वो क्या है, हमारी टोटम है, ठीक है। तो एक टोटम को मानने वाले क्या हुए, आपस में भाई बहन हुए। जैसे कोई एक जनजाति हो गई और उसने एक टोटम को अपना धर्म, अपने धर्म से जोड़ दिया है, ठीक है। कोई एक पौधा है और उसको बहुत ही ज़्यादा वो मानते हैं और अपने धर्म से जोड़ते हैं, तो समान जनजाति के लोग उसी पौधे को देखेंगे, ठीक है, धर्म के मामले में, तो आपस में विवाह नहीं करते, ठीक है। तो टोटम की बात है। और टोटम हिंदू धर्म में भी चलता है, जैसे गाय है, पीपल है, ठीक है, ये हमारी टोटम है। तो इस तरह से होती है कि एक टोटम को मानने वाले लोग आपस में विवाह नहीं करते, यानी एक ही समूह से रिलेटेड हैं वो, ठीक है। अनुलोम विवाह और प्रतिलोम विवाह देखिए क्या है। अनुलोम विवाह का मतलब होता है उच्च वर्ण जाति, उपजाति, कुल या गोत्र का लड़का निम्न जाति की लड़की से विवाह नहीं कर सकता, ठीक है। यदि करता है तो ये अनुलोम विवाह कहलाएगा। और कपाडिया ने कहा, कहा है कि ये जो विवाह है ये प्रतिबंधित विवाह है, ठीक है। तो ये प्रतिबंधित विवाह किसने कहा अनुलोम विवाह को? के एम कपाडिया ने कहा, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है। प्रतिलोम विवाह में देखिए उच्च वर्ण जाति, कुल, गोत्र की लड़की और निम्न जाति का जो है लड़का, ठीक है, यानी उच्च जाति की लड़की और निम्न जाति का लड़का जब आपस में विवाह करते हैं तो प्रतिलोम विवाह होता है और ये समाज द्वारा अस्वीकृत विवाह होता है, ठीक है। इसमें क्या होता है कि समाज द्वारा इसको, इसकी आलोचना की जाती है। मनु ने ऐसे विवाह से उत्पन्न संतानों को चांडाल कहा है। क्या कहा है? चांडाल, ठीक है। और इसमें क्या होता है, इक्कीस पीढ़ियों को ये अपवित्र करती है। ऐसा माना जाता है कि जो लोग प्रतिलोम विवाह करते हैं इक्कीस पीढ़ियाँ अपवित्र हो जाती हैं और प्रतिलोम विवाह से उत्पन्न संतानें जो होती हैं उनकी कोई जाति नहीं होती, ठीक है, यानी समाज द्वारा वो बहिष्कृत होते हैं। एक अधिनियम है हिंदू विवाह वैधता अधिनियम उन्नीस सौ उनचास में और हिंदू विवाह अधिनियम उन्नीस सौ पचपन, ये दो अधिनियम अलग अलग हैं। वैधता की बात की गई थी उन्नीस सौ उनचास में और हिंदू विवाह अधिनियम उन्नीस सौ पचपन में हिंदू विवाह से रिलेटेड चीज़ें हैं। तो इसमें अनुलोम और प्रतिलोम विवाह को वैध माना गया है कि जो लोग अनुलोम या फिर प्रतिलोम विवाह करते हैं उनको समाज द्वारा आप बहिष्कृत नहीं करते, कानून उनकी मदद करेगा, ठीक है। तो ये याद रखिएगा। समनर और केलर का एक मत है कि अंतर्विवाह जो है वो रूढ़िवादी और बहिर्विवाह प्रगतिवादी है। ये मोस्ट इंपॉर्टेंट इनका कथन है, कई बार आ चुका है। द्विजीवन वृत्ति विवाह देखिए क्या है, इसमें क्या होता है कि जो कामकाजी महिलाएँ होती हैं, जैसे मान लीजिए जो महिलाएँ हैं घर का काम करके पढ़ाई कर रही हैं, यदि वो assistant professor बनती हैं तो वो उनका जो विवाह होगा वो द्विजीवन वृत्ति विवाह कहलाएगा, ठीक है। तो ऐसी महिलाएँ जो होंगी वो घर के बाहर नौकरी और व्यवसाय भी कर रही हैं और परिवार की जिम्मेदारी भी संभाल रही हैं, ठीक है। तो वो क्या है, द्विजीवन वृत्ति विवाह है, ठीक है।
समलैंगिक विवाह देखिए क्या है, इसमें आपने काफ़ी सुना होगा समलैंगिक विवाह के बारे में। इसमें पुरुष पुरुष की शादी या फिर स्त्री स्त्री की जब शादी होती है तो समलैंगिक विवाह होता है, ठीक है। एजेंडे की सुजान, सुडान जनजाति जो है इसमें आम प्रचलित है और इसमें माना जाता है कि इसमें जो पति है यानी जिसकी शादी हो गई पुरुष पुरुष की, तो उसको द्वितीय पत्नी के रूप में माना जाता है। एक पत्नी तो उसकी स्त्री हो गई और एक पत्नी ऐसे माना जाता है, ठीक है। आधुनिक समाजों में ऐसे विवाह पाए जाते हैं। आपने देखा होगा समलैंगिक विवाह को लेकर काफ़ी सुप्रीम कोर्ट में मैटर भी आया, इसके बारे में कानून भी बने, ठीक है। तो समलैंगिक विवाह का मतलब होता है, इसमें अगर आप साइंस की दृष्टि से देखेंगे तो कुछ ऐसे केमिकल्स रिलीज होते हैं कि व्यक्ति को समलैंगिक विवाह के लिए वो विवश करते हैं, ठीक है। मार्गनेटिक विवाह देखिए क्या है, यह अनुलोम विवाह ही होता है, लेकिन इसमें कुछ भिन्नता होती है। कई कई बार एग्जाम में आ चुका है कि मार्गनेटिक विवाह और अनुलोम विवाह में क्या भिन्नता है, तो छोटी सी भिन्नता है। अनुलोम विवाह जब किया जाता है तो विवाह के बाद स्त्री और बच्चे जो होते हैं, ठीक है, वो पूरी तरह से समाज द्वारा वैध होते हैं, उनको पूरा संपत्ति वगैरह सब मिलता है, समाज द्वारा उनको पूरा पूरा दर्जा मिलता है, ठीक है। लेकिन मार्गनेटिक विवाह यदि कोई व्यक्ति करता है तो इसमें होता क्या है कि स्त्री निम्न जाति की और पुरुष उच्च जाति का होता है, यानी हुआ यानी हुआ क्या, अनुलोम विवाह। लेकिन जो स्त्री होती है वो और जो वैध संतान होती है वो समाज द्वारा वैध मानी जाती है, लेकिन उनको संपत्ति नहीं मिलती है, ठीक है। यही इंपॉर्टेंट होता है कि वैधता तो मिल जाती है लेकिन संपत्ति नहीं मिलती। हिंदू विवाह देखिए क्या, हिंदू विवाह एक संस्कार माना जाता है और ये जन्मों जन्मों का बंधन माना जाता है। और पी एन प्रभु ने इसके बारे में एक कथन बोला है कि हिंदू विवाह एक धार्मिक संस्कार है, यह पवित्र समझा जाता है क्योंकि यह तभी पूर्ण होता है जब यह पवित्र मंत्रों के साथ किया जाए। तो पी एन प्रभु का ये कोटेशन भी इंपॉर्टेंट है। हिंदू विवाह के देखिए उद्देश्य, हिंदू विवाह के तीन उद्देश्य होते हैं, स्पेशली आपने मैंने आपको बताया ही था, धर्म, प्रजा और रति, ठीक है। धर्म का मतलब है कि धार्मिक अनुष्ठानों के लिए, प्रजा मतलब पुत्र प्राप्ति के लिए, और रति का आप जानते ही हैं यौन संतुष्टि के लिए। हिंदू विवाह में धर्म सबसे प्रथम स्थान पे और काम, काम वासना जो होती है सबसे निम्न स्थान पे आती है, ठीक है। और हिंदुओं में यह माना जाता है कि प्रत्येक व्यक्ति पर पांच प्रकार के ऋण होते हैं, ठीक है, जैसे देव ऋण, ऋषि ऋण, पितृ ऋण, अतिथि ऋण, भूत ऋण, ठीक है। इन ऋणों से मुक्ति के लिए हमें यज्ञ करना पड़ता है। तो ये पांच प्रकार के यज्ञ, देव यज्ञ, ऋषि यज्ञ, पितृ यज्ञ, अतिथि यज्ञ और ठीक है, तो ये जो यज्ञ होते हैं, जीव यज्ञ हो गया, तो ये जो यज्ञ होते हैं उन यज्ञों की पूर्ति के लिए विवाह अनिवार्य होता है, ठीक है, इसीलिए विवाह किया जाता है। यानी कुल मिलाकर देखा जाए तो प्रथम जो होता है वो धार्मिक अनुष्ठान, यानी प्रत्येक प्रत्येक व्यक्ति पर ऋण होता है और ये ऋण कब तब उतरेगा जब वो विवाह करेगा और विवाह के माध्यम से समाज की आवश्यकताओं की पूर्ति करेगा, ठीक है।
हिंदू विवाह की प्रक्रिया देखिए क्या है, कन्यादान, विवाह होम, पाणी ग्रहण, अग्नि परिणयन, अश्वारोहण, सप्तपदी, सूर्यावलोकन और चतुर्थी कर्म। ये याद रखिएगा, रट लीजिएगा इसको। हिंदू विवाह के प्रकार देखिए, ब्रह्म विवाह, इस प्रकार के विवाह में सुंदर और गुणवान वर को वस्त्र से सुसज्जित कन्या का दान कर किया जाता है, ठीक है। यानी इसमें जैसे आजकल के विवाह होते हैं हिंदुओं में क्या होता है, लड़की को खूब अच्छे से सजाया जाता है, लड़का भी सजा होता है, योग्य वर भी होता है। तो इसमें मंत्रोच्चारण के साथ पूरे अनुष्ठानों के माध्यम से कन्यादान किया जाता है, ठीक है। तो ये क्या है, ब्रह्म विवाह किया जाता है। जो आजकल शादियाँ होती है स्टेज पे, क्या है, ब्रह्म विवाह है। इससे इक्कीस पीढ़ियाँ पवित्र होती हैं और इसमें माना जाता है कि विवाह जो है सर्वश्रेष्ठ है। दैव विवाह देखिए क्या है, दैव विवाह में यह एक प्रतीकात्मक विवाह होता है, यज्ञ करने वाले पुरोहित को कन्या का दान किया जाता है, ठीक है। अब देखिए दैव विवाह मोस्ट इंपॉर्टेंट है, इसमें एक चीज़ निकल के आ रही है, इसमें इसी प्रकार के विवाह से देवदासी प्रथा का जन्म हुआ जो वेश्यावृत्ति के समान थी। अब देवदासी प्रथा क्या है ये जान लीजिए। कोई मंदिर था, मान लीजिए कोई मठ या फिर मंदिर था, कोई ऐसा देवालय टाइप का था जिसमें ढेर सारे ऋषि लोग रहते थे, ठीक है। ऋषि और जो पुजारी लोग होते थे, तो उन पुजारियों की आवश्यकता की पूर्ति के लिए यौन आवश्यकता से लेकर और भी जो सोसाइटी से जो उनकी प्राथमिक आवश्यकताएँ थी उनकी पूर्ति के लिए कुछ महिलाएँ रखी जाती थी। कुछ लड़कियाँ थी, लोग दान कर देते थे अपनी लड़की को मठ में या फिर मंदिरों में, ठीक है। तो जैसे आपने अभी देखा होगा राम रहीम का जो मठ था वो भी इसी टाइप का था, ठीक है। तो उनका जो यौन शोषण भी होता था उन महिलाओं का, बाकी वो घर जो मठ के सारे काम यानी खाना बनाना, झाड़ू पोछा, बर्तन, सबके कपड़े धुलना, सबकी सेवा करना, ठीक है, सबको पैर दबाना, तो ये सब काम करती थी और साथ साथ उनका यौन शोषण भी होता था, ठीक है। तो देवदासी का मतलब था कि उनके साथ कुछ भी किया जाए वो आवाज़ नहीं उठा सकती थी क्योंकि उनके माता पिता कन्या का दान कर देते थे। तो कोई पुरोहित आपके घर आया पूजा पाठ करने के लिए और आप उनके अनुष्ठानों से प्रसन्न होकर उनको अपनी कन्या का दान कर दिए, तो वो क्या होगा, वो प्रतीकात्मक विवाह के रूप में हो गया, ठीक है, देव विवाह हो गया वो। यानी वो विवाह का एक प्रतीक होता था, वो उसकी पत्नी नहीं होती थी, वो जाती थी मठ की सेवा के लिए, वो सभी की पत्नियाँ बन जाती थी, ठीक है। तो ये वेश्यावृत्ति के समान थी देवदासी जो प्रथा थी, धर्म की आड़ में यौन शोषण होता था। बाद में इसका काफ़ी विरोध हुआ देव देव विवाह जो होती है, और ऐसा माना जाता है कि दो, जो देव विवाह होता है वो देवालय में यानी देवता लोग करते हैं, ठीक है। तो ये सब करके महिमा मंडन किया जाता था। और आप जानते ही हैं कि जो धर्म है इन्हीं लोगों के द्वारा बनाया गया था, अपने सुविधा के लिए ज़्यादा से ज़्यादा ये ऐसे नियम बनाते थे कि जिसमें इनको ज़्यादा सुविधा मिले, ठीक है। तो रियलिटी देखिए यही है, इसलिए देव देव विवाह जैसे निकृष्ट विवाह को भी सर्वश्रेष्ठ मान लिया गया, क्योंकि अभी भी ये हम जो पुरानी किताबें वही पढ़ रहे हैं, तो इसीलिए चार प्रकार के विवाह को श्रेष्ठ माना गया है, जिसमें देव विवाह भी है, ठीक है। तो आप अगर पूछा जाए कि कौन-कौन से विवाह के प्रशस्त प्रकार यानी अच्छे प्रकार माने जाते हैं, तो ब्रह्म विवाह, देव विवाह, आर्ष विवाह और इसमें प्रजापति विवाह, ठीक है। इसमें देखिए टाइपिंग मिस्टेक हो गई।
आर्ष विवाह देखिए क्या है, इसमें विवाह का इच्छुक जो ऋषि होता है वो कन्या के माता पिता को एक जोड़ा बैल और गाय देता है, ठीक है। तो उस ज़माने में देखिए जब ये चीज़ें लिखी गई थी, जब बनाई गई थी, तो गाय और बैल देना ये बड़ी बात थी। यानी किसी के पास इतने पैसे नहीं होते थे कि वो किसी को गाय और बैल का जोड़ा दान करें। अगर कोई जोड़ा दान करता था इसका मतलब वो संपन्न है और आपकी लड़की जो है उसको अच्छे से वो रख लेंगे, अच्छे से वो उनकी आवश्यकता की पूर्ति कर लेंगे, उनको जो भी प्राथमिक आवश्यकताएँ हो गई, खाना, कपड़ा, मकान, सब उनको वो प्रोवाइड कर देंगे। इसीलिए क्या होता था, ये एक प्रतीक के रूप में होता था कि हाँ हम इतने संपन्न हैं। तो इसमें क्या होता था कि विवाह को संपन्न मान लिया जाता था और लड़की को दान कर दिया जाता था आर्ष विवाह में। तो इसमें तो देखिए लड़की जो थी वो पत्नी के रूप में रहती थी, लेकिन दैव विवाह जो थी वो देवदासी प्रथा के रूप में ये जन्मी थी। अब चौथा देखिए प्रजापति विवाह है, इसमें टाइपिंग मिस्टेक आप ठीक कर लीजिएगा। इसमें देखिए क्या है कि योग्य वर को कन्या को सौंपते हुए कन्या के पिता द्वारा यह उच्चारण किया जाता था कि तुम दोनों एक साथ मिलकर आजीवन धर्म आचरण करो, ठीक है। तो ये उच्चारण करते थे कि तुम दोनों एक साथ मिलकर आजीवन धर्म आचरण करो। ये जो ये उच्चारण होता था ये इम्पोर्टेंट होता था। होता ये भी बिल्कुल ब्रह्म विवाह की ही तरह था, लेकिन ये उच्चारण जो था ये करना अनिवार्य था। चार प्रकार के विवाह जो थे वो निम्न कोटि के माने जाते थे और ये माना जाता था कि ये विवाह के अप्रशस्त प्रकार है। कौन कौन से हैं? असुर विवाह। असुर विवाह में देखिए क्या था कि कन्या के पिता को मूल्य देकर यानी पैसा देकर कन्या को खरीदा जाता था, फिर उससे विवाह किया जाता था, ठीक है। यानी कुल मिलाकर देखा जाए तो इसमें कन्या को क्या था, खरीदा जाता था, वधु मूल्य देकर लिया जाता था, ठीक है। गंधर्व विवाह में क्या था, यह प्रेम विवाह की तरह था, लड़का लड़की अपनी राजी खुशी से जाकर विवाह कर लेते थे, ठीक है। अब देखिए राक्षस विवाह क्या था, इसमें युद्ध में स्त्री का हरण किया जाता था और जैसे किसी स्त्री का अपहरण करके आपने ज़बरदस्ती उसके साथ कुछ गलत किया, फिर उसके साथ आपने विवाह कर लिया, वो क्या है, राक्षस विवाह है, ठीक है। और युद्ध में क्षत्रियों द्वारा जो विवाह होता था ज़्यादातर इसी प्रकार का होता था, क्योंकि वो जब कोई युद्ध जीतते थे तो उस राज्य की जो सुंदर स्त्रियाँ होती थी उसको भी वो हरण करके लाते थे, फिर उससे विवाह करते थे, ठीक है। उनकी सौ सौ दो सौ पत्नियाँ भी होती थी, तो इस तरह से होता था, इसलिए इसको क्षत्रिय विवाह भी कहते हैं। अब एक प्रश्न इसमें ये बनता है कि जो भगवान श्री कृष्ण ने विवाह किया था वो किस प्रकार का विवाह था? तो भगवान श्री कृष्ण का जो जो विवाह था उसमें राक्षस विवाह वो कहलाएगा, ठीक है। क्योंकि भले ही वो रुक्मणी से प्रेम करते थे, लेकिन जब वो उनका अपहरण कर रहे थे तो उन्होंने सेना का सेना का सामना किया, उन्होंने युद्ध किया, तलवारबाजियाँ की, ठीक है, जान पर खेलकर उन्होंने रुक्मणी जी का अपहरण किया और उससे विवाह किया था। तो ये क्या है, ये राक्षस विवाह में आएगा। पैशाच विवाह में क्या है, ये जबरन स्त्री का रेप किया जाता है इसमें, रेप करने के बाद उससे विवाह किया जाता है, ठीक है? तो ये पैशाच विवाह है। सबसे निकृष्ट कोटि का जो है वो पैशाच विवाह ही माना जाता है। अब मुस्लिम विवाह देखिए क्या है। मुस्लिम विवाह एक समझौता है, एक संविदा है। जैसे आपने देखा होगा संविदा पर लोगों को पढ़ाने के लिए रखा जाता है कि आप दो साल तक रहेंगे, दो साल के बाद आपको हटा दिया जाएगा। तो मुस्लिम विवाह भी ऐसा है कि अगर आप अच्छे से हैं ठीक है, वरना आप दो चार बच्चे पैदा कीजिए फिर आप, ठीक है। तो इस तरह से होता है कि इसमें जब तक आप, आपसे लोग संतुष्ट हैं तब तक आप वहाँ पे हैं, और जब आपसे लोग संतुष्ट नहीं रहेंगे तो आपको तलाक दे दिया जाएगा, ठीक है। तो ये एक संविदा की तरह होता है, हमेशा ये डर बना रहता है कि कब तलाक मिल जाए, ठीक है। तो इसमें विवाह के लिए निकाह शब्द का प्रयोग किया जाता है और इसका जो शाब्दिक अर्थ है वो है लिंगों का मेल, ठीक है। यानी यौन आवश्यकता की पूर्ति प्रथम स्थान पर है। अतः निकाह एक संविदा है, इसका उद्देश्य पति पत्नी के यौन संबंधों तथा उनकी संतान के संबंध व उनके पारस्परिक अधिकारों एवं कर्तव्य को वैधता प्रदान करना, ठीक है। मेहर देखिए क्या है, मुस्लिम कानून की मान्यता है कि बिना मेहर के विवाह संभव नहीं है, यानी विवाह के समय लड़की को मेहर जो होता है वो दिया जाता है, ठीक है। तो अगर लड़की को कुछ धनराशि प्राप्त होती है लड़कों, लड़के की तरफ से तो क्या है वो मेहर है, जबकि दहेज जो होता है वो दिया जाता है लड़के के घर वालों को, ठीक है। तो विल्सन ने एक कथन बोला है कि मेहर जो है वो पत्नी द्वारा शरीर समर्पण के लिए एक प्रतिफल है। और एक कन्फ्यूजन और है, वधू मूल्य और मेहर में क्या अंतर है। तो मेहर जो होता है वो दिया जाता है लड़की को, ठीक है, एक धन, एक सिक्योरिटी के धनराशि की तरह होती है कि अगर कुछ ऐसा हो जाता है कि विवाह के बाद कुछ प्रॉब्लम होती है तो उसी के माध्यम से वो अपना भरण पोषण कर सके, ठीक है। तो ये एक धनराशि के रूप में होती है। और वधू मूल्य क्या होता है, ये दिया जाता है किसको, कन्या के पिता को, ठीक है। तो ये ये अंतर होता है। और मेहर के बिना शादी मुस्लिम समुदाय में नहीं होती। अब देखिए मुस्लिम विवाह के प्रकार देखिए कौन कौन से, निकाह, वैध विवाह, यानी इसमें जितने साक्ष्य चाहिए, साक्षी लोग जो विवाह के बनते हैं उतने लोग होते हैं, ठीक है। और यानी समाज द्वारा पूरी तरह से मान्यता मिलती है। मुताह का मतलब अस्थायी विवाह होता है, ठीक है। मुताह क्या है, अस्थायी विवाह, यह शिया लोगों में पाया जाता है। और इसमें क्या होता है कि एक निश्चित समय के लिए पत्नी पति के साथ रहती है और उसके बाद जो संतान उत्पन्न होती है उसको तो मिलता है पूरा प्रॉपर्टी में हक मिलता है, लेकिन पत्नी को नहीं मिलता, उसको निकाल दिया जाता है, ठीक है। ये मुताह है। और उसको पैगंबर मोहम्मद साहब ने वेश्यावृत्ति की बहन कहकर इसकी आलोचना की है, ठीक है। फालित्र यानी अनियमित विवाह, देखिए जब विवाह में कुछ अड़चने होती हैं, जैसे कोई कोई व्यक्ति है चार विवाह कर सकता है मुस्लिम विवाह में, ठीक है। और यदि पांचवी से विवाह करना है तो एक को तलाक देगा तभी करेगा। अगर उसने बिना तलाक दिए शादी की तो वो क्या है, अनियमित है, और इसको पूर्ण करने के लिए वो एक को तलाक दे देता है, ठीक है। उसी तरह से कोई स्त्री है, उस, उसका जो पहले पति से तलाक नहीं हुआ है और शादी हो रही है तो इसको संशोधन किया जाता है, वो तलाक देती है तब शादी करती है, तो ये नियमित यानी अनियमित होता है लेकिन उसको नियमित बना दिया जाता है, जो समस्या होती है उसको संशोधन करके।
बालित या शून्य विवाह, ठीक है, बालित या शून्य विवाह, इसको अवैध विवाह भी कहते हैं। तो इस प्रकार के विवाह को पूरी तरह से निकृष्ट घोषित किया जाता है, यानी दो अलग अलग धर्मों के बीच बीच विवाह हो गया, ठीक है, कोई मूर्ति पूजक हो गया, ठीक है। तो ऐसे लोगों के साथ अगर विवाह होता है तो क्या होता है वो, जैसे पांचवी पत्नी के साथ किसी ने विवाह किया, बहुत से ऐसे अभिनेता और अभिनेत्री हुए जो हिंदू मुस्लिम शादी किए हैं, वो भी बालित या शून्य विवाह में आते हैं। तलाक देखिए, विवाह विच्छेद क्या है मुस्लिम समुदाय में? मुस्लिम विवाह जो है, विवाह विच्छेद अधिनियम उन्नीस सौ उनतालीस में विवाह विच्छेद का उन्होंने उल्लेख किया गया, इसमें उल्लेख किया गया है, ठीक है। मुस्लिमों में तलाक के निम्न प्रकार होते हैं। देखिए, इसमें बहुत से प्रकार के तलाक दिए जाते हैं, कौन कौन से तलाक के प्रकार हैं। तलाक हसन देखिए क्या है, तलाक हसन का मतलब हो, पहले क्या है, तलाक अहसन, ठीक है, सॉरी यहाँ पे मिस्टेक हो गया है। तलाक अहसन में क्या होता है कि एक मासिक धर्म के समय तलाक की घोषणा कर दी जाती है, फिर दो चार हफ्तों तक कोई रिलेशन नहीं होता पति पत्नी में, तो तलाक संपन्न मान लिया जाता है, ठीक है। तलाक हसन का मतलब होता है कि तीन चार जो तुहर होता है, ठीक है, यानी जो मासिक धर्म होता है, अवसर पर तलाक की घोषणा को बार बार, यानी एक बार तलाक बोला, फिर अगले महीने फिर तलाक बोला, फिर फिर तलाक की बात की उसने, तो ये क्या हो गया, कई बार दोहराने पर तलाक मान लिया जाता है। तलाकुल विद्दत, देखिए तलाकुल विद्दत क्या है, इसमें एक ही बार तीन बार तलाक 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 बोल दिया और तलाक हो जाता है। तो ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है तलाकुल विद्दत, क्योंकि अभी तीन तलाक बैन बैन हुआ है, तो इस पर क्वेश्चन बन सकते हैं कि जो तीन तलाक बैन हुआ है ये कौन से प्रकार में आता है, तो तलाकुल विद्दत में आता है, ठीक है। इला देखिए क्या है, इला में पति द्वारा पत्नी से तीन चार तुहर यानी दो चार हफ्तों में जब संबंध स्थापित नहीं किया जाता है तो विवाह विच्छेद हो जाता है। देखिए इसमें कैसा नियम है कि यदि तीन चार हफ्तों तक पति जो है पत्नी से नहीं मिला है, नहीं उनमें संबंध बना है, तो स्वयं ही तलाक स्वीकार हो जाता है बिना कुछ बोले ही। जिहर देखिए, जिहर क्या है, जब पति पत्नी की तुलना किसी ऐसी स्त्री से करता है जिसके साथ मुस्लिम कानून के अनुसार विवाह नहीं किया जाता है तो क्या होता है, तलाक। तो उसमें जैसे मान लीजिए पति जो है वो पत्नी के भाई के साथ उसके रिलेशन को बताता है कि तुम, ये तुम्हारा पति है, ठीक है, और तुरंत वो अगर तौबा करने के लिए यानी उसको प्रायश्चित करने के लिए कहती है, नहीं करता है, तो उसमें ये तलाक मान लिया जाता है, ठीक है। खुला देखिए क्या है, खुला में पति पत्नी अपने बिल्कुल स्वेच्छा से ही वो तलाक दे देते हैं। और इसमें क्या होता है कि जैसे कुछ धनराशि दे दी जाती है कि हाँ तुम तलाक दे रही हो, इतना इतना पैसा मिल जा रहा है। तो जितने भी आपने देखा होगा सेलिब्रिटीज़ हैं, उनमें जो तलाक होता है मुस्लिम में खुला ही होता है वो, ठीक है, यानी दोनों अपनी स्वीकृति से कुछ पैसे लेकर आपने ये बंगला ले लिया, इतने करोड़ ले लिए, फिर इस तरह से हो जाता है। मुबारत देखिए क्या है, मुबारत में कोई भी पक्ष किसी को भी क्षतिपूर्ति नहीं देता है और बिल्कुल स्वेच्छा से तलाक हो जाता है। और इसमें क्या होता है, दोनों एक दूसरे से परेशान होते हैं तो कोई भी तलाक भी, कुछ भी वो लिए बिना ही तलाक ले लेते हैं, ठीक है। लियान का मतलब होता है झूठा आरोप लगाना। पति जो होता है पत्नी पर झूठा आरोप लगाता है कि तुम चरित्रहीन हो या फिर कुछ भी इस तरह से, तो पत्नी उसको प्रायश्चित करने के लिए कहती है, अगर वो प्रायश्चित नहीं करता है तो तलाक जो है स्वीकार मान लिया जाता है। देखिए कितनी बड़ी नाइंसाफ़ी है इसमें, ठीक है। तलाक तफवीज़ क्या है? तलाक तफवीज़ में जो पत्नी होती है वो तलाक मांगती है और यदि वो पति द्वारा स्वीकार कर लिया जाता है तो तलाक हो जाता है, ठीक है। तलाक तफवीज़, तो इतने प्रकार के तलाक होते हैं इसमें। देखिए इसमें क्या है, मुस्लिम कानून के अनुसार उनके वयस्कता की आयु क्या है, पंद्रह वर्ष है। मुस्लिम कानून के अनुसार उनकी वयस्कता की आयु पंद्रह वर्ष है और मुस्लिम एक साथ चार पत्नियाँ रख सकते हैं। और पांचवीं से विवाह करना है तो एक को तलाक देना होगा, ठीक है। तो ये सब याद रखिएगा। तीन तलाक जो हाल ही में बैन हुआ है वो इस्लामिक भाषा में तलाकुल बिद्दत कहलाता है, ठीक है। इससे प्रश्न बन सकते हैं। मुस्लिम महिला तलाक के अधिकारों का संरक्षण अधिनियम उन्नीस सौ छियासी द्वारा मुस्लिम महिला को तलाक के बाद अपने पूर्व पति से गुजारा भत्ता प्राप्त करने का अधिकार है। और यदि पति जीवित नहीं है तो जो रिश्तेदार हैं, यानी जो सास ससुर हैं, यानी जो संपत्ति है पति की, ठीक है, संपत्ति के धारक जो लोग होंगे वो लोग देंगे, ठीक है। और अगर वो भी नहीं जीवित है तो जो वक्फ बोर्ड होता है, मुस्लिम वक्फ वक्फ बोर्ड जो होता है वो देगा, ठीक है। तो इस तरह से महिलाओं के इसमें संरक्षण के लिए कुछ राशि की व्यवस्था की गई है। विवाह देखिए दो प्रकार का होता है, धार्मिक विवाह और सिविल मैरिज, ठीक है। धार्मिक विवाह का मतलब होता है चर्च में होता है, ये दो महीने पहले अर्जी दी जाती है, जब दुल्हन जब प्रवेश करती है तो घंटियाँ बजती हैं, ठीक है, बहुत ही स्वागत किया जाता है और पूरा मंत्रोच्चारण के साथ उनका अलग होता है सब इंग्लिश में, काफ़ी लोग खड़े होते हैं, सब आशीर्वाद देते हैं, ठीक है। तो इस तरह से अनुष्ठान किया जाता है। सिविल मैरिज में जो न्यायाधीश होता है उसकी भूमिका प्रमुख होती है और न्यायाधीश के सामने पति और पत्नी जाकर सिग्नेचर के माध्यम से विवाह कर लेते हैं, ठीक है। तो ये हो गया सिविल मैरिज। और ईसाई विवाह जो होता है वो जन्मों जन्मों का बंधन भी होता है और समझौता भी होता है, दोनों माना जाता है। विवाह एवं परिवार संबंधी अधिनियम देखिए कुछ अधिनियम है, याद रखिएगा। सती प्रथा निरोधक अधिनियम ये अठारह सौ उनतीस में बना था, इसमें सती प्रथा को बैन कर दिया गया, ठीक है। और ये अंग्रेजों द्वारा भारतीयों के हित में बना पहला अधिनियम था, ठीक है, अठारह सौ उनतीस में। अब देखिए जाति निर्योग्यता अधिनियम 1850 में ये कई बार एग्जाम में आया है। इसमें क्या है कि जैसे आप शूद्र हैं तो आपको छू नहीं सकते और आप ब्राह्मण हैं तो आपकी पूजा होगी, तो ये सब चीज़ें नहीं थी। कोई भी व्यक्ति जाति के आधार पर स्पेशली अधिकार नहीं प्राप्त कर सकता और कोई भी व्यक्ति जाति के आधार पर निर्योग्यताएं यानी कुछ समाज द्वारा दंड नहीं प्राप्त कर सकता, ठीक है। ये 1850 में सबसे पहले लगा था।
हिंदू विधवा पुनर्विवाह अधिनियम अठारह सौ छप्पन में ईश्वर चंद्र विद्यासागर के स्पेशल प्रयास से ये हुआ था। हिंदू विवाहों को विधवाओं को इसमें विवाह करने का अधिकार मिला था। शारदा एक्ट उन्नीस सौ उनतीस ये लागू हुआ था। देखिए उन्नीस सौ उनतीस में ये पारित हो गया था संसद में और समाज में ये लागू हुआ था सोसाइटी में ये 1930 में, ठीक है। शारदा एक्ट में क्या था, लड़कियों की विवाह की आयु निश्चित की गई थी अठारह वर्ष, ठीक है। विशेष विवाह अधिनियम अठारह सौ बहत्तर, अठारह सौ तेईस, सॉरी उन्नीस सौ तेईस और उन्नीस सौ चौवन, तो ये अलग अलग चीज़ें हैं। इसमें क्या क्या है देखिए, अठारह सौ बहत्तर में धार्मिक प्रतिबंधों को समाप्त किया गया था। सबसे पहले जब ये एक क्रांति के रूप में था, ठीक है, उस समय कोई सोच भी नहीं सकता था कि हिंदू मुस्लिम शादी भी हो सकती है। तो उस समय देखिए क्या था कि विवाह के प्रतिबंधों को समाप्त करके ये कहा गया कि कोई भी धर्म का व्यक्ति अलग धर्म के व्यक्ति से विवाह कर सकता है। 1923 में क्या था, अंतर्जातीय विवाह, इसमें जाति की बात की गई कि एक जाति का व्यक्ति दूसरे जाति का व्यक्ति से शादी कर सकता है, ठीक है। तो उन्नीस सौ चौवन में विशेष विवाह अधिनियम अठारह सौ बहत्तर के कानून को रद्द कर दिया गया। क्यों रद्द कर दिया गया, देखिए जो अठारह सौ बहत्तर का कानून था इसमें यह माना गया था कि कोई भी व्यक्ति अगर दूसरे धर्मावलंबी से विवाह करेगा तो वो ये घोषणा करेगा कि मैं जो है हूँ हिंदू धर्म का हूँ और मैं ईसाई धर्म के इस व्यक्ति से विवाह कर रहा हूँ, ठीक है। जबकि उन्नीस सौ चौवन का जो विशेष विवाह अधिनियम हुआ इसमें घोषणा करने की कोई ज़रूरत नहीं, यदि आप बालिग हैं तो आप विवाह कर सकते हैं, इसमें आप धर्म को बताने की ज़रूरत नहीं होती। तो इसमें अंतर्जातीय और अंतर्धार्मिक विवाह को मान्यता मिल गई थी। अधिकार अधिनियम उन्नीस सौ उनतीस संयुक्त परिवार से अलग होने पर भी संपत्ति का उत्तराधिकार इसमें हुआ, ठीक है। यानी यदि कोई व्यक्ति संयुक्त परिवार से अलग हो गया, तमाम प्रॉब्लम्स होती हैं किसी प्रॉब्लम की वजह से, तो क्या संपत्ति उसको मिलेगी, संपत्ति से उसको वंचित नहीं किया जा सकता। हिंदू स्त्रियों के संपत्ति का अधिकार ये उन्नीस सौ सैंतीस में हुआ था, जो स्त्रियां हैं उनको भी संपत्ति मिलेगी। हिंदू विवाह अधिनियम 1955 हिंदू, बौद्ध, जैन, सिख, पारसी, इन पर यह लागू हुआ था हिंदू विवाह अधिनियम 1955 में, ठीक है। और ये आज भी लागू होता है, हिंदू, बौद्ध, जैन, सिख और पारसी पे ये लागू होता है। हिंदुओं का विवाह विच्छेद का जो अधिकार था वो इसी अधिनियम में प्राप्त हुआ था। इसके पहले हिंदू में विवाह विच्छेद संभव नहीं था, ठीक है। हिंदू उत्तराधिकार अधिनियम उन्नीस सौ छप्पन, इसमें हिंदू उत्तराधिकार से जो दो नियम थे मिताक्षरा और दायभाग को, ये अलग अलग जो थे इनको हटा दिया गया और एक कर दिया गया, ठीक है। स्त्रियों के अनैतिक व्यापार निरोधक अधिनियम उन्नीस सौ छप्पन, ये कई बार आ चुका है। दहेज निरोधक अधिनियम उन्नीस सौ इकसठ, ठीक है, इसमें दहेज लेने वाले व्यक्ति के लेकर कुछ प्रावधान बनाए गए हैं कि उनको दंड दिया जाएगा।